हेलो एवरिवन इस वीडियो में हम वज्जी के बारे में पढ़ेंगे जैसा कि पहले हम पढ़ चुके हैं कि मगत एक सक्तिसाली राजे बन गया था और मगत के ही नजदीक एक और राजे था वज्जी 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 वज्ज means organization or association जो गन होता था गन शब्द का प्रयोग कई सदस्यों वाले समूं के लिए किया जाता था और संग किसी संगठन या सभा को करते हैं In this type of government there was a group of kings who ruled the kingdom और इस type की जो government होती थी गन और संग की इसमें राजाओं का एक group होता था जो पूरे राजे पर रूल करता था In गना और संगा sometimes there were thousands of men who ruled together and each one was now us राजा और ये जो गन और संग जो group होता था इसमें more than thousand लोग मतला आदमी होते थे जो एक दूसरे group पर एक राजा की तरह रूल करते थे All राजास decide together that what had to be done and how through discussion and debates और ये जो सभी राजा होते थे ये विविन अनुष्ठानों को एक साथ संपन करते थे और सभाव में बैठ कर ये बाचीत, बहस और वादविवात के जरी तै करते थे कि क्या करना है और किस तरह करना है यहां तक कि सत्रूओं के आक्रमर से निपटने के लिए भी वे मिलकर चर्चाय करते थे बुमेंस दासास और कामकारास कुड़ नौट पार्टिसिपेट इन डिसकर्शन और डिबेट्स और जो औरते होती थे दास होते थे और कामकार होते थे वो इन सभाव में हिस्सा नहीं ले सकते थे जो बुध और महावीर हैं ये दोनों ही गन या संग से संबंधी थे वजजी संग का जो वर्णन है दीग निकाए में मिलता है दीग निकाए एक प्रसिद बहुत ग्रंत है जिसमें बुध के कई व्याख्यान दिये गए है ये बुक करीब 2300 साल पहले लिखा गया था राजास आफ पावरफुल किंडम्स किंडम्स ट्राइट टू कॉनक्यूर्क संगास बट संगास मैनेज तू सरवाइब फॉर लॉंग कई सकती साली राजा इन संगों को जीदना चाहते थे इसके बावजूद उनका राजे अब से लगवा 1500 साल पहले तक चलता रहा उसके बाद गुप्त शाशकों ने गण और संग पर विजय प्राप्त कर उन्हें अपने राजे में सामिल कर लिया आगे हम रिविजन करेंगे जो अभी तक इस टॉपिक के अंतरगाथ हमने पढ़ा इस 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 चाहते हम पर खिए इस चाहते हैं more than 1000, not one hand, they were now Asraja. These Rajas completed traditions together and they also used to arrange meetings for upcoming course of action if wanted. Any women, including Dasas and Kamkaras, were not participating in these assemblies. Both the Buddhas and Mahavira belonged to Ganas. Bhaji has ruled for more than 15 years many powerful Rajas and tried to overcome Sanghas. Then Gupta era overcome empire when last Sangha ruler was defeated. Here, this chapter is complete. I hope all of you understood all concept very well. Thank you. яжj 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 яжj